फ्रेंड्स, पिछले कई दिनों से लगातार बाजार में गिरावट का दौर जारी था। यूँ कहे कि सेंसेक्स ने करीब 10,000 पॉइंट की बड़ा गोता लगा दिया था, लेकिन उसके बाद में निचले लेवल से काफी अच्छी खरीदारी शुरू हुई और पिछले तीन दिन से बाजार में पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिल रही है और लगभग यूँ देखें तो निचले लेवल से 2500 पॉइंट की शानदार रिकवरी हो चुकी है। लेकिन बात यह है कि आज जो तेजी बनी थी वो कायम नहीं रह पाई। वहां पे हमें आज तेजी में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग होती हुई दिखाई दी। तो क्या कल हमें पॉजिटिव क्लोजिंग दिखाई देगी या फिर कल कुछ मामला गड़बड़ हो सकता है? तो बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए। इतिहास रच दिया है इंडियन स्टॉक मार्केट ने। क्या है वो खबर, उसको जानने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ इंडियन रुपीज की डॉलर के सामने क्या कीमत है और गोल्ड की प्राइस कैसी है, क्योंकि वो सारी बातें मैटर करती है मार्केट को। साथ में क्रूड ऑयल कितना और नीचे जा सकता है, क्योंकि क्रूड ऑयल जिस तरह से तेजी से भागा था फिर से वहां पे कुछ नरमी आई है, तो हो सकता है अगर थोड़ा नीचे दबाव में आ जाए तो फिर पेट्रोल डीजल की प्राइस में जो बढ़त होने वाली है उसमें कुछ कमी दिखाई दे। तो ये बहुत सारी बातें जिनको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और आज बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर ये आई कि जो इलेक्शन के रिजल्ट आए वो सब रूलिंग गवर्नमेंट के फेवर में आए, जिसकी वजह से माहौल पॉजिटिव बना है। तो अब आगे कैसी संभावना रह सकती है जानने की कोशिश करेंगे Nifty के सपोर्ट और टारगेट के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बात करेंगे बीएसई सेंसेक्स की। तो शुरुआत हुई सुबह 56,242 पर और यही हाई है दिन भर की, क्योंकि उसके बाद में काफी दबाव बना। लो बना 54,982 का और अंत में 55,464 पर क्लोजिंग रही है, यानी 817 पॉइंट की तेजी के साथ में क्लोजिंग दी है, 1.50% अप पर क्लोजिंग दी है। तो काफी अच्छी तेजी तो बनी, लेकिन जो तेजी की शुरुआत हुई थी उतनी तेजी रह नहीं पाई। Nifty 50 की अगर बात करें तो शुरुआत हुई 16,757 पर और यही हाई थी, लो था 16,447 का और अंत में 16,594 की क्लोजिंग देखने को मिली, यानी 249 पॉइंट की तेजी के साथ में 1.53% Nifty 50 भी ऊपर था। अच्छी बात यह है कि निचले लेवल से काफ़ी अच्छी इसमें रिकवरी भी हुई, काफ़ी दबाव हो रहा था लेकिन रिकवरी भी हुई, लोगों ने खरीदारी भी काफ़ी अच्छी की है और प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है इस लेवल पे। अब ब्रॉड मार्केट इंडेक्स की बात करें तो Nifty 50 में आज 1.53% की हमें तेजी देखने को मिली। Nifty नेक्स्ट 50 में 1.94% की तेजी थी, Nifty 100 में 1.59% की तेजी, Nifty 200 में 1.50% की तेजी, Nifty 500 में 1.50% की तेजी, Nifty मिड कैप 50 में 0.69% की तेजी, Nifty मिड कैप 100 में 0.91% की तेजी और Nifty स्मॉल कैप 100 में पॉइंट फोर ज़ीरो परसेंट की तेजी। इंडिया वीएक्स आज 6.86% डाउन था। Nifty मिड कैप 150 1.04% की तेजी देखने को मिली। Nifty स्मॉल कैप 50 में 1.59% की तेजी थी और Nifty स्मॉल कैप 250 में 1.41% की तेजी। Nifty मिड स्मॉल 400 में 1.16% की तेजी। तो लगभग सारे के सारे Nifty के इंडेक्स में हमें 1% की तेजी देखने को मिली। तो ये सबसे बड़ी बात है कि अच्छी खासी तेजी के बाद में यहाँ पे थोड़ा सा जो वापस नीचे प्रॉफिट बुकिंग का मोड़ा है, इसकी वजह से कोई भी Nifty हमें 2% में नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन 1% से 1.5% की तेजी सभी सेक्टर में थी। अब अलग अलग सेक्टरल इंडेक्स की बात करें तो Nifty बैंक में आज 1.95% की अच्छी खासी तेजी देखने को मिली। Nifty ऑटो 1.90% अप पर था। Nifty फाइनेंशियल सर्विस में 1.83% की तेजी देखने को मिली। Nifty एफएमसीजी सेक्टर आज जोर से भागा, काफ़ी दिन से दबाव था, 3.03% की बम्पर तेजी देखने को मिली। Nifty IT में आज गिरावट थी 0.12% की। Nifty मीडिया में 0.32% की नॉर्मल सी तेजी थी। Nifty मेटल में काफ़ी दिन के बाद आज तेजी बनी, 2.28% की शानदार तेजी देखने को मिली। पिछले दिनों मेटल में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग हो चुकी थी, आज फिर से खरीदारी शुरू हुई है। Nifty फार्मा की बात करें तो 0.14% की तेजी। Nifty पीएसयू बैंक में 2.33% की तेजी और Nifty प्राइवेट बैंक में 1.80% का आप देखने को मिला। Nifty रियल्टी 2.23% तेज था। तो खाली Nifty IT में आज हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, बाकी ओवरऑल सारे Nifty में अच्छी खासी तेजी थी और बाजार का विनर था Nifty एफएमसीजी सेक्टर। तो ये आज बाजार में पॉजिटिव माहौल तो बन गया है। यहाँ पे कुछ विनर थे बाजार के, जिसमें हिंदुस्तान यूनिलीवर है 5.21% की तेजी के साथ में 2101 का स्तर देखने को मिल चुका है। टाटा स्टील 1308 की प्राइस के साथ में 4.25% की तेजी देखने को मिली, पिछले दिनों काफ़ी ज़्यादा दबाव में था। ग्रासिम इंडस्ट्रीज की बात करें तो 1554 पर आ चुका है, 4.12% की तेजी हमने देखी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 468 की प्राइस पर 3.76% की अच्छी खासी तेजी देखी। जेएसडब्ल्यू स्टील में 650 की प्राइस के साथ में 3.76% की तेजी देखने को मिली। कुछ बाजार के लूजर थे, कोल इंडिया काफ़ी दिन से दौड़ रहे थे, अब यहाँ पे गिरावट शुरू हो चुकी है क्योंकि ऑयल की प्राइस में हमें कुछ दबाव दिखाई दे, दे रहा है। 178 पर आ चुका है, जहाँ पे 4.13% की बड़ी गिरावट दिखी। टेक महिंद्रा में भी आज गिरावट थी, 1485 की प्राइस पर 1.29% की गिरावट देखने को मिली। डॉक्टर रेड्डीज लैब में 3892 की प्राइस पर 0.97% की गिरावट थी। ONGC 174 पर आ चुका है, 0.6% की मामूली सी गिरावट थी। TCS में 3620 के स्तर पर 0.32% की गिरावट देखने को मिली। तो ये कुछ बाजार के लूजर थे। अब सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से कुछ स्टॉक है जिसने निचले लेवल से काफ़ी अच्छी रिकवरी दिखाई, जिससे लगता है कि कल ये स्टॉक कमाल कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स इस पे आपको कल ध्यान रखना चाहिए। तो पहला जो है एपीएल अपोलो, के बाद में है बीडीएल और फिर आईटीसी और जेएम फाइनेंशियल और एलटीटीएस, मजडॉक और सुमी कैम, ये स्टॉक है जिनमें आपको ध्यान रखना चाहिए। इनमें निचले लेवल से काफ़ी अच्छी रिकवरी हुई है, तो कल ये स्टॉक कमाल कर सकते हैं। इनमें आपको ध्यान रखें और कुछ अच्छे लगे तो आप उसमें निवेश के बारे में सोच सकते हैं।
यहाँ पे अभी भी एक चिंताजनक बात है कि एफआई अभी भी सेलर बने हुए हैं, लेकिन उनके जो बिकवाली है वो थोड़ी सी कमी आई है। ये एक थोड़ा सा पॉजिटिव सिग्नल है हमारे लिए। आज की बात करें तो एफआई ने टोटल खरीदारी की है ten thousand six hundred eighty six crore rupees की। सामने उन्होंने माल बेचा है twelve thousand six hundred sixty seven crore rupees का। तो इस तरह से उन्होंने one thousand nine hundred eighty one crore rupees का माल बेचा है। तो ये संख्या थोड़ी सी कम हो रही है, अमाउंट कम हो रही है, इससे थोड़ी सी राहत बन रही है कि जल्द ही एफआई फिर से खरीदार बन सकते हैं। बात अगर डीआई की करें तो लगातार वो बायर बने हुए हैं। आज उन्होंने nine thousand two hundred seventy three crore rupees का इन्वेस्टमेंट किया और सामने eight thousand three hundred twenty seven crore rupees का माल बेचा। तो इस तरह से उन्होंने nine hundred forty five crore rupees की प्योर माल खरीदा है। तो उनका भी अमाउंट कम है क्योंकि काफ़ी उन्होंने पहले खरीदारी कर ली है, तो उन्होंने जो खरीदारी की है वो कम है। लेकिन अच्छी बात यह है कि एफआई की जो बिकवाली वो भी थोड़ी थोड़ी कम होने लगी है। तो हो सकता है कि आने वाले समय में बाजार संभलता हुआ दिखाई दे। एक अच्छी राहत निकल के ये भी आई है कि गोल्ड की प्राइस में थोड़ी सी कमी आई है। फिलहाल 54,400 की प्राइस है 10 ग्राम 24 कैरेट गोल्ड की, और इससे पहले जो इसकी प्राइस थी हाई में वो करीब 55,930 पर चली गई थी कल के दिन में 9 मार्च को। तो काफ़ी ऊपर के लेवल से कमी तो आई है, तो हो सकता है और नीचे आए तो फिर लोग का जो रुझान है बाजार से वो हटेगा नहीं, बाजार में ही निवेश बना रहेगा अगर गोल्ड फिर से नीचे आएगा तो। इंडियन रुपीज़ की बात करें तो फिलहाल 76.39 की प्राइस है डॉलर के सामने, और यहाँ पर भी कुछ कमी हमें दिखाई दे रही है क्योंकि इसने जो हाई बनाया था 7 मार्च को वो 77.15 का था, तो 77 रुपये से साढ़े छिहत्तर के आसपास आ गया, तो कुछ कमी आई है। ये भी बाजार के लिए एक पॉजिटिव सिग्नल है। तो कुछ बाजार के लिए अच्छे पॉजिटिव सिग्नल निकल के आ रहे हैं। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। रूस और यूक्रेन की जो लड़ाई हुई है इससे इंडियन मार्केट को फायदा हो गया है। इंडियन मार्केट का मार्केट कैप है वो गुरुवार को 251.88 लाख करोड़ रुपये तक पहुंच गया, जबकि ब्रिटेन की कंपनियों का वैल्यूएशन 249 लाख करोड़ रुपये रह गया। तो आप देख लो कि ब्रिटेन के स्टॉक एक्सचेंज को पीछे छोड़ के इंडिया का स्टॉक मार्केट आगे चला गया। अब वो टॉप 6 में आ चुका है पूरे वर्ल्ड के अंदर। तो मार्केट के लिहाज से बहुत ही शानदार इसने ब्रिटेन को पछाड़ दिया है और जिस तरह से मार्केट कैप अपना सुधरा है और लोगों का भरोसा बन रहा है। अगर इस लिस्ट की बात करें तो इसमें अमेरिका नंबर 1 पर है और जिसकी मार्केट कैप 46.01 लाख करोड़ रुपीज़ की है, और दूसरे नंबर पर मार्केट कैप के हिसाब से चीन का बाजार है जिसकी 11.31 लाख करोड़ रुपीज़ की मार्केट कैप है। तीसरे नंबर पे आता है जापान और इनका जो मार्केट कैप है वो 5.78 लाख करोड़ रुपीज़ का है। और चौथे नंबर पे हांगकांग का मार्केट है जिसका 3.25 लाख करोड़ रुपीज़ का मार्केट है। पांचवें नंबर पे सऊदी अरेबिया है और उसके बाद में अब इंडिया हो चुका है। तो ये इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और जिस तरह से लोगों का भरोसा बना हुआ है, निवेश भी बन रहा है। यहाँ पे बहुत सारे म्यूचुअल फंड ने इस रूस और यूक्रेन की लड़ाई का फ़ायदा उठा के ज़बरदस्त खरीदारी की है। म्यूचुअल फंड ने इस गिरावट का बेनिफिट उठाया, निचले लेवल से काफ़ी अच्छी खरीदारी की है। तो एसोसिएशन बना हुआ है म्यूचुअल फंड का एम्फी, उनके आंकड़ों के मुताबिक फरवरी में म्यूचुअल फंड ने करीब 19,705 करोड़ रुपये का निवेश किया है, जबकि जनवरी में उन्होंने 14,887 करोड़ रुपये का इन्वेस्टमेंट किया था। तो इस तरह से आप देखो कि निवेश बढ़ा है म्यूचुअल फंड का, और इसीलिए क्योंकि उनको समय बाजार में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो चुकी है, उसका फ़ायदा पूरा उठाया जा रहा है। अब यहाँ पे क्रूड ऑयल में भी काफ़ी ज़्यादा दबाव लग रहा है, डॉलर के सामने वन हंड्रेड फोर्टीन की प्राइस चल रही है। जिस तरह से माहौल बना उस हिसाब तो अभी बड़ी गिरावट की संभावना फिलहाल तो नहीं लग रही है। जब तक पेट्रोल डीजल की प्राइस नहीं बढ़ेगी तब तक बाजार में बड़ी गिरावट की संभावना नहीं है। तो इस समय आपको अच्छे क्वालिटी स्टॉक में दाव लगाना चाहिए। Nifty फिफ्टी की बात करें तो फिलहाल क्या इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस रह सकते हैं। फिलहाल Nifty fifty sixteen thousand five hundred ninety four पर है, तो इसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस एक बार हम देख लेते हैं कल के लिए। तो यहाँ से अगर गिरावट हो जाती है तो सिक्सटीन थाउजेंड एटी फोर पर फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो फिर fifteen thousand eight hundred twenty three का स्तर देखने को मिल सकता है। तीसरा जो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो fifteen thousand six hundred fifty six का है, तो गिरावट में ये सपोर्ट रहेंगे। अगर तेजी का माहौल बना तो सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो ऑलरेडी इसने ब्रेक किया है, तो अच्छी बात है। सेकंड sixteen thousand six hundred seventy nine का निकल के आएगा रेजिस्टेंस, इसको टच करते ही फिर सिक्सटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड फोर्टी का स्तर देखने को मिल सकता है। तो ये आपको खास ध्यान रखना Nifty फिफ्टी के स्तर, और इसमें आप वैल्यूबल खरीदारी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि अब बाजार में लगता नहीं कि इतनी भयंकर गिरावट होगी, हो सकता है थोड़ी सी गिरावट बने। वैसे जिस तरह से माहौल बना हुआ क्रूड ऑयल की प्राइस फिर से अगर बढ़ने लगेगी तो उसमें तेज़ी के हिसाब से यहाँ पर भी बाजार में नरमी बन सकती है। और अभी भी रसिया यूक्रेन का विवाद चल रहा है, उसमें कुछ कमी आई है, लग रहा है कि जल्दी वहाँ पे भी मामला शांत हो जाएगा, तो फिर निवेश का जरिया बनेगा। तो इस समय आप थोड़ा थोड़ा के क्वालिटी स्टॉक में दाव लगाना शुरू कर दें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च कर ले, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.